Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज हम आप लोगों को परीक्षा के जो महत्वपूर्ण उपयोगी तथ्य हैं उनके बारे में रिवीजन करवाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। कैसे लगते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। फर्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल में कुमारामात्य सबसे प्रमुख अधिकारी होते थे। जो गुप्त काल होता था उसमें कुमारामात्य जो था वो सबसे प्रमुख अधिकारी माना जाता था। गुप्त काल में सती प्रथा की प्रथम घटना का उल्लेख मिलता है। कई बार पूछा गया है कि जो सती प्रथा है इसका प्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है, तो इसका गुप्त काल में मिलता है। वर्तमान में प्रचलित हिंदू धर्म के स्वरूप का निर्माण इसी युग में हुआ था। भगवत गीता की रचना इसी युग में हुई थी। किस युग में हुई थी? गुप्त काल युग में भगवत गीता की रचना हुई थी। अजंता की गुफाओं के चित्र इस युग की चित्रकला के सर्वोत्तम उदाहरण हैं। जो अजंता की गुफाओं के चित्र हैं वो इस चित्रकला के सर्वोत्तम उदाहरण माने जाते हैं। विष्णु शर्मा द्वारा पंचतंत्र और नारायण भट्ट द्वारा हितोपदेश की रचना भी की गई थी। विष्णु शर्मा ने पंचतंत्र लिखा और नारायण भट्ट ने हितोपदेश की रचना की थी। संस्कृत साहित्य में कालिदास ने कुमार संभवम, मेघदूत, अभिज्ञान शाकुंतलम, मालविकाग्निमित्रम आदि की रचना की थी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स हैं कालिदास की, जो कुमार संभवम, मेघदूत, अभिज्ञान शाकुंतलम और मालविकाग्निमित्रम कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है किसकी रचनाएं हैं, तो कालिदास की रचनाएं हैं। विशाखदत्त की मुद्रा राक्षस, देवी चंद्रगुप्त भट्टी का रावण वध और शूद्रक का मृच्छकटिकम, सुबंधु की वासवदत्ता की कथा, ये सब जो हैं ये सब किसकी हैं? विशाखदत्त की पुस्तक हैं। दशमलव तथा शून्य का अन्वेषण भी इसी युग में हुआ था। किस युग में हुआ? गुप्तकाल युग में हुआ था। शून्य का अन्वेषण भी गुप्तकाल काल में हुआ था। आर्यभट्ट इस युग के गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री थे। आर्यभट्ट जो थे वो इस युग के गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री थे। इन्होंने आर्यभट्टीय नामक ग्रंथ की रचना की थी, जिसमें अंकगणित, बीजगणित तथा रेखागणित की विवेचना की गई थी। आर्यभट्ट ने सूर्य सिद्धांत नामक ग्रंथ से यह सिद्ध किया कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है। किसने ये सिद्धांत प्रतिपादित किया था? आर्यभट्ट ने यह सिद्ध किया था कि जो पृथ्वी है वो अपनी धुरी पर घूमती है। बारहमिहिर ने बृहत संहिता एवं पंच संहिता के नाम के खगोल शास्त्र के ग्रंथ की रचना की थी। ब्रह्मगुप्त का ब्रह्मा सिद्धांत भी इसी काल का खगोल शास्त्र का प्रथम ग्रंथ है। सप्त पंचशिखा, वशिष्ठ सिद्धांत जैसे उच्च कोटि के ग्रंथ इसी युग में रचे गए थे।
धन्वंतरी तथा सुश्रुत इस युग के प्रख्यात वैद्य थे। कौन थे? धन्वंतरी तथा सुश्रुत इस युग के प्रख्यात वैद्य थे। नवनीतकम इस युग की प्रसिद्ध चिकित्सा पुस्तक है। नवनीतकम जो है गुप्त काल युग की प्रसिद्ध चिकित्सा पुस्तक है। हत्स्यायुर्वेद व अश्वशास्त्र पशु चिकित्सा संबंधी पुस्तकें हैं जो गुप्त काल की प्रसिद्ध पुस्तकें मानी जाती हैं। कौन सी? हस्त्यायुर्वेद और अश्वशास्त्र जो पशु संबंधी पुस्तकें हैं, गुप्त काल में ही लिखी गई थी। प्रसिद्ध जो आयुर्वेदाचार्य धन्वंतरी है, उन्होंने रस चिकित्सा नामक पुस्तक की रचना की थी। किसकी रचना की थी? रस चिकित्सा नामक पुस्तक की रचना की तथा सिद्ध किया कि सोना, चांदी, लोहा, तांबा धातु रोग निवारण की शक्ति विद्यमान है। तो धन्वंतरी ने जो रस चिकित्सा नामक पुस्तक की रचना की थी, उसमें उन्होंने ये बताया था कि जो सोना, चांदी, लोहा, तांबा धातुओं में रोग निवारण की शक्ति जो होती है वो बहुत ही फायदेमंद होती है, ये धन्वंतरी ने बताया था। ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट फैक्ट। कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.